Welcome friends to my channel Kriti learning blog. आज हम लोग पढ़ने वाले हैं दोस्तों मुहावरे चैप्टर। तो सबसे पहले देखेंगे मिथकीय और ऐतिहासिक नामों से संबंधित मुहावरे। तो बिना देरी किए हुए शुरू करते हैं।
जैसे होता है अलाउद्दीन का चिराग यानी आश्चर्यजनक वस्तु, इंद्र का अखाड़ा यानी रास रंग से भरी सभा। इंद्र के अखाड़े में क्या होता था, रास रंग बहुत सारे लीला होती थी, तो इसीलिए बोला जा रहा है कि रास रंग से भरी सभा। मतलब इसमें क्या होता है, ऐतिहासिक नामों में उनके कुछ गुण रहते हैं जो असल रूप में थे, उन्हीं को कंपेयर करके यहाँ पे मुहावरे तैयार किए गए हैं। जैसे अगला देखिए, इंद्रासन की परी यानी बहुत सुंदर स्त्री, ठीक है। इंद्रासन की परी, इंद्र स्थान के परी को क्या कहते हैं हम लोग, उसको बहुत सुंदर माना जाता है, तो उसी को बोला जा रहा है। अगर बहुत सुंदर स्त्री अगर कोई रहो तो उससे उसे किस मुहावरे से हम लोग डिनोट कर सकते हैं कि इंद्रासन की परी है ये। कर्ण का दान यानी महादान, क्योंकि कर्ण जो थे वो बहुत ही बड़ा दान किए थे, इसीलिए उनके कर्ण का दान को महादान के मुहावरे के रूप में यूज किया जाता है, ठीक है। अगला है कारू का खजाना यानी अतुल धन राशि। उसके बाद है कुबेर का धन, अतुल धन राशि, उसका भी अर्थ होता है कुबेर का धन कहिए या कुबेर का कोष कहिए। कुंभकर्णी नींद, जब भी बोलता है बहुत कोई गहरी नींद में हो या फिर जब मन तब सोता ही रहता हो, तो हम लोग क्या कहते हैं कि ये तो कुंभकर्ण, कुंभकर्ण की तरह सोता है। तो कुंभकर्णी नींद यानी बहुत गहरी और लापरवाही वाली नींद। गोबर गणेश, जब कोई बहुत मूर्ख होता है इंसान तो गणेश जी को गोबर के रूप में यहाँ पे गणेश गोबर, गोबर गणेश के रूप में यहाँ पे मुहावरा यूज किया गया। किसके लिए? कोई अगर मूर्ख हो, बुद्धू हो, निकम्मा हो तो उसके लिए यूज किया जाता है। गौरख धंधा यानी बखेड़ा, झंझट करना, तो बोलते हैं गौरख धंधा कर रहा है, बेकार में झंझट कर रहा है। चाणक्य नीति यानी कुटिल नीति। चाणक्य नीति क्या थी? बहुत ही उत्तम थी। तो उस रूप में हम लोग जब अगर कोई कुटिल नीति अपनाता है तो उसे हम लोग क्या कहते हैं कि चाणक्य नीति अपना रहा है। अगला कुछ है छुपा रुस्तम यानी असाधारण किंतु अप्रसिद्ध गुणी। छुपा रुस्तम यानी कोई बहुत ही गुणी हो लेकिन असाधारण हो, ठीक है, और प्रसिद्ध भी ना हो, तो उसे क्या कहते हैं? छुपा रुस्तम कहते हैं। ये तो छुपा रुस्तम निकला, यानी उसका कोई ऐसा गुण था जो हमें मालूम ही नहीं था और बहुत ही अलग गुण था, अच्छा गुण था। गौरख धंधा, गौरख धंधा यानी क्या बोलते हैं हम लोग, किसी को कहते हैं कि ये तो गौरख धंधा कर रहा है, यानी बिना वजह अगर कोई झंझट करे, बखेड़ा करे, तो उन सबको हम लोग क्या कहते हैं कि गौरख धंधा कर रहा है। चाणक्य नीति यानी अगर कोई कुटिल नीति अपनाता है तो उसे हम लोग क्या कहते हैं कि चाणक्य नीति अपना रहा है। छुपा रुस्तम, अगर कोई किसी का गुण है जो हम लोग को मालूम नहीं था और अचानक पता चलता है अच्छा गुण है, तो हम लोग क्या कहते हैं ये तो छुपा रुस्तम निकला। तो उसी प्रकार छुपा रुस्तम, ठीक है, असाधारण किंतु अप्रसिद्ध गुणी। तीस मार खा, ये बहुत ही बार हम लोग सुने होंगे कि तीस मार खा बनने चला है, यानी अपने को बहुत सूरवीर समझना और सेखी बखारना, ठीक है, अपने आप को बहुत तेज समझना, बहुत महा आ, मतलब बलशाली समझना, सूरवीर समझना, उसको हम लोग क्या कहते हैं तीस मार खा बनना, ठीक है। फिर है तुगलकी फरमान, यानी जनता की सुविधा और सुविधा का ख्याल किए बिना जारी किया गया शासनादेश। जब भी कोई बिना किसी की मतलब ख्याल किए, बिना किसी की सुविधा और सुविधा को समझे अगर कोई फरमान जारी किया जाए, कोई शासन देश में फरमान जारी किया जाए तो उसे क्या कहते हैं हम लोग? तुगलकी फरमान के नाम से मुहावरे के रूप में भी उसे कहा।
जैसे देखिए अंग से संबंधित कुछ मुहावरे हैं। अंग गिराना यानी उत्साह का ना दिखाना। अंग गिराना का अर्थ क्या होता है? उत्साह हमारे अंदर अगर उत्साह तो उसे आ, सामने नहीं जाहिर करना तो उसे होता है अंग गिराना कहते हैं हम लोग मुहावरे के रूप में। अंग उभारना तो अंग उभारना का अर्थ होता है जवानी के लक्षण दिखाना। अंग उभारना हम लोग कहते हैं कि देखो उसके अंग उभरने लगे, यानी वो अपने जवानी वो बड़ा हो गया, जवान हो गया तो उसके लक्षण दिखाने लगा है, तो उसे हम लोग क्या कहते हैं? अंग उभारना। अंग अंग टूटना, जब हमें बहुत ज़्यादा थकान हो जाती है तब हम लोग क्या कहते हैं, बदन में जब दर्द होता है तो हम लोग क्या कहते हैं कि हम मेरा अंग अंग टूट रहा है। अंग अंग फूला ना समाना, जब हम लोग बहुत ज़्यादा खुश हो जाते हैं, अत्यधिक प्रसन्न हो प्रसन्न हो जाते हैं, तब हम लोग क्या कहते हैं कि उस इंसान का तो अंग अंग फूले नहीं समा रहा है, या फिर मेरा तो अंग अंग फूले नहीं समा रहा है इस बात को सुनकर। तो हम लोग इसको क्या है, हमारा अर्थ कुछ और है किंतु हम लोग वाक्य में शब्दार्थ कुछ अन्य इस्तेमाल कर रहे हैं, लेकिन इन शब्दार्थों को हम लोग नहीं ले सकते हैं, हम लोग इसके विशेष अर्थ को ही पकड़ेंगे। जब भी हम लोग कोई कहता है अंग अंग मेरा फूल रहा, फूला ना समा रहा है, तो हम लोग अंग अंग ना फूला समा रहा है मतलब ये नहीं कि हमारा फूल गया है, स्वेलिंग हो गया, इसका ये अर्थ नहीं हुआ, शब्दार्थ को हम लोग नहीं ले सकते। इसका जो विशेष अर्थ है हमें मालूम होना चाहिए कि इसका मतलब होता है अत्यधिक प्रसन्न होना, यानी बहुत खुश होना। तो जब भी हम लोग बहुत ज़्यादा खुश होंगे तो ही हम लोग इस मुहावरे का इस्तेमाल कर सकते हैं। अंग अंग पकड़ना, जब स्फूर्ति और ऊर्जा से परिपूर्ण रहते हैं हम लोग तब हम लोग बोलते हैं मेरा अंग अंग पकड़ रहा है। तो ये सारे मुहावरे हो गए अंग से रिलेटेड। अब है अक्ल से संबंधित। अक्ल से संबंधित भी बहुत सारे मुहावरे हैं, जैसे अक्ल के घोड़े दौड़ाना, यानी सिर्फ केवल कल्पनाएं करना, जो सिर्फ इमेजिन करते हो तो उन लोगों को बोलते हैं ये सिर्फ केवल अक्ल का ही घोड़ा दौड़ा सकता है, यानी सिर्फ कल्पना ही कर सकता है। उस तरह है अक्ल का दुश्मन यानी मूर्ख। अक्ल पर पत्थर पड़ना यानी बुद्धि भ्रष्ट हो जाना, जब किसी की बुद्धि भ्रष्ट हो जाती है तो हम लोग कहते हैं इसके अक्ल पर पत्थर पड़ा है। अक्ल के घोड़े दौड़ाना यानी तरह तरह के विचार करना, ठीक है। देखिए यहाँ पे अकल के घोड़े दौड़ाना का दो दो है कि सिर्फ कल्पना करना या फिर कल्पना से रिलेटेड ही हम लोग कह सकते हैं। विचार करने का भी अर्थ होता है कि हम लोग सोचना सोचते हैं, तो वही इसका दो अर्थ बता रहा है। अकल के पीछे लठ लिए फिरना यानी मूर्खतापूर्ण कार्य करना, यानी अकल के पीछे लठ लेके घूम रहा है वो, यानी उसका सिर्फ मूर्खतापूर्ण काम कर रहा है। सिर से संबंधित मुहावरे हैं, सिर फिरना यानी पागल होना, सिर पर कफन बांधना यानी मरने के लिए तैयार हो जाना, कफन बांधना। सिर नीचे होना यानी लज्जित होना कि हम लज्जित हो गए, उसने सिर नीचे कर लिए, इस बात को सुनकर उसका सिर नीचा हो गया। इस तरह से हम लोग वाक्यों में प्रयोग करते हैं, यानी वो लज्जित हो गया, उसका अर्थ क्या होता है, विशेष अर्थ होता है लज्जित हो गया वो। सिर खुजलाना यानी बहाने बनाना, जब भी हम कोई बहाने बनाते हैं तो देखते होंगे कि हम लोग सिर खुजलाने लगते हैं, अगर हमें उत्तर देने की इच्छा इच्छा नहीं होती है या फिर उत्तर नहीं मालूम रहता है या फिर हम किसी बात से बचना चाहते हैं तो हम लोग सिर खुजलाने लगते हैं, तो यानी हम लोग बहाना बनाने लगते हैं, ठीक है। तो सिर खुजलाना यानी बहाना बनाना कि वो सिर खुजलाने लगा, तो हम लोग क्या बोलते हैं, सिर भी खुजलाते हैं और साथ ही साथ हम लोग इस वाक्य में इसको प्रयोग भी करते हैं एक विशेष अर्थ के रूप में कि वो सिर खुजलाने लगा यानी वो बहाना बनाने लगा। ठीक है, सिर पर आ जाना यानी नजदीक आ जाना, सिर मरना यानी जिम्मेदार बनना, सिर पर सवार होना यानी पीछे पड़ना, सिर्फ खपाना यानी मारना, यानी उसका अर्थ होता है किसी विषय के चिंतन में परेशान रहना, यानी सिर खपा रहा है, ये तो पागल हो जा रहा है, इस टाइप से बोलते हैं, सिर खपा रहा है इसके पीछे, सिर मार रहा है इसके पीछे, यानी किसी चीज़ के पीछे परेशान है या फिर उसके पीछे लगा हुआ है। ठीक है, नाक से संबंधित मुहावरे को देख लेते हैं। नाक में दम करना यानी बहुत परेशान करना। ज़्यादातर हम लोग ये मुहावरे का बहुत कोई प्रयोग करते हैं जब भी बच्चे हमें परेशान करते हैं, घर के बच्चे, कि इसने नाक में तो दम कर रखा है, ऐसे करके हम लोग प्रयोग करते हैं वाक्यों में। नाक रखना यानी मान रखना, कि उसने मेरी नाक बचा ली, नाक रख ली, यानी उसने उसका मान रख लिया, मान बचा लिया, सम्मान बचा लिया। नाक रगड़ना यानी दीनता दिखाना, ठीक है, नाक रगड़ रहा है यानी अपनी गरीबी दिखा रहा है, दीनता दिखा रहा है। नाक कटना यानी प्रतिष्ठा नष्ट करना। नाक पर मक्खी ना बैठने देना यानी अपने पर आँच ना आने देना। नाक पर गुस्सा यानी तुरंत गुस्सा आना। नाक का बाल होना यानी अधिक प्रिय होना। नाक काटना यानी बदनाम करना। अब देखते हैं दांत से संबंधित कुछ मुहावरे। दांत गिनना यानी उम्र पता करना, यानी उसके दांत गिन रहे हैं क्योंकि उम्र के साथ ही दांत बढ़ते हैं, तो उसको एक मुहावरे के रूप में परिवर्तित कर दिया गया है कि दांत गिन रहा है उसका, यानी उम्र पता कर रहा है उसका। दांत खट्टे करना यानी हराना, उसके मैंने दांत खट्टे कर डाले, राजू के आज मैंने दांत खट्टे कर, इसका मतलब कि उसको उसको किसी चीज में उसे हरा दिया गया है। दांत काटी रोटी यानी घनिष्ठता, पक्की मित्रता। दांत काटी रोटी यानी इसको देखिए कहीं ना कहीं लिंक रहता है थोड़ा मोड़ा, जो भी हम लोग यहाँ पे मुहावरे इस्तेमाल करते हैं उसको आप लिंक करके थोड़ा समझ भी सकते हैं। जैसे दांत काटी रोटी यानी जूठा एक तरह से हुआ अर्थ, तो जूठा किया हुआ रोटी यानी कौन खाएगा, ज़्यादातर मित्रता जिसमें घिन सॉरी घनिष्ठता रहेगी, पक्की मित्रता वही, तो इस तरह से आप थोड़ा मोड़ा याद कर सकते हैं कि यानी दांत काटी रोटी यानी घनिष्ठता यानी पक्की मित्रता कह सकते हैं उसका अर्थ। दांत पीसना यानी बहुत ज़्यादा गुस्सा करना। जब भी ये ये भी देखिए आप कंपेयर कर सकते हैं कि ये ऑटोमेटिक हमारे शरीर में क्या होता है कि अगर हम लोग गुस्सा होते हैं तो दांत हम लोग घिसने लगते हैं, गुस्से से दांत दिखाने लगते हैं, बहुत सारे एक्सप्रेशन देने लगते हैं, तो उसी को कह रहा है कि दांत पीसना यानी बहुत ज़्यादा गुस्सा करना। बहुत सारे ऐसे मुहावरे के अर्थ है जो आप देखेंगे कि रियल में हमारे जो शरीर में हम लोग जो एक्सप्रेशन देते हैं उनसे रिलेटेड ही रहता है, जो हम उस समय फील करते हैं उस एक्सप्रेशन को देते वक्त उसी चीज़ से रिलेटेड उसका अर्थ भी निकलता है। दांत के दांत बजाना यानी बहुत जाड़ा लगना, जब हम लोग ये भी देखिए रिलेटेड है, जब हमें बहुत ठंड लगती है तो हमारे दांत कटकटाने लगते हैं, आवाज़ करने लगते हैं, कटकटाने लगते हैं, यानी दांत से दांत बजने लगते हैं, तो उसका अर्थ आप समझ सकते हैं दांत से दांत हमारे कब बजते हैं, जब हमें बहुत ज़्यादा ठंड लगती है, जाड़ा लगती है। दांत गड़ाना यानी पाने की उत्कृष्ट इच्छा। दांतों का मैल ना होना यानी अत्यधिक निर्धन या कंगाल होना। दांतों तले उंगली दबाना यानी चकित होना, आश्चर्यचकित होना। गले से संबंधित मुहावरे देख लीजिए। गला घोटना यानी अत्याचार का अर्थ निकलता है। गला फंसाना यानी बंधन में पड़ना।
गले मरना यानी ज़बरदस्ती काम सौंपना, गले लगाना यानी प्रेम से आलिंगन करना, गला घुट छूटना यानी छुटकारा पाना, गले का हार होना यानी बहुत प्यारा होना। बोलते हैं वो मेरे गले का हार है, क्योंकि गले के हार को ज़्यादातर अपने पास सब कोई रखता है, उसके लिए प्रिय होता है गले का हार, तो इसलिए यहाँ पे बोल मुहावरा तैयार किया गया गले का हार होना यानी बहुत प्रिय होना, बहुत प्यारा होना उसके लिए। गले पड़ना यानी जबरन आश्रय ले लेना, यानी गले पड़ गया वो मेरे तो, वो तो मेरे गले ही पड़ गया, यानी ज़बरदस्ती उसके पीछे पड़ जाना, ज़बरदस्ती उसके साथ रहना, आश्रय लेना, उसका अर्थ होता है। गला फंसना यानी घाटे के काम में फंसना, यानी गला फंस गया यानी कहते हैं हम लोग क्या कि मैं कोई घाटे के काम में फंस गया हूँ, तो उसको मुहावरे के रूप में गला फंसना के रूप में बोलते हैं। बाल से संबंधित मुहावरे, बाल की खाल निकालना यानी बात की तह तक जाना, कि उसकी मैं बाल की खाल निकाल के रहूंगा, यानी इस बात की मैं तह तक जाके रहूंगा। बाल धूप में सफ़ेद करना यानी अनुभवी होना, क्योंकि देखिए इसमें भी देखिए रियलिटी के साथ इस मुहावरे को आप कंपेयर कर सकते हैं। कंपेयर क्या है, इसका मीनिंग ही वही है। बाल धूप में सफ़ेद करना, ठीक है, तो हमारे ज़्यादातर हमारे बाल सफ़ेद होते हैं उम्र के साथ ही, और उम्र के साथ ही एक्सपीरियंस यानी अनुभव आता है। तो बाल धूप में सफ़ेद करना यानी उसी को सफ़ेद से रिलेटेड आप याद रख सकते हैं। याद करने का तरीका मैं बता रही हूँ किस तरह से बाल धूप में सफ़ेद करना, तो बाल सफ़ेद होने का अर्थ होता है कि हमारा एक्सपीरियंस बढ़ता है समय के साथ। तो इस तरह से आप याद कर सकते हैं कि बाल धूप में सफ़ेद होना यानी अनुभवी होना। आंसू से संबंधित मुहावरे हैं क्या क्या, आंसू पीना यानी दुख सहना, कि आंसू पी पी कर मैं हूँ यानी वो दुख सह सह कर है। आंसू पोंछना यानी धीरज बढ़ाना, यानी किसी के अगर हम आंसू पोंछते हैं तो यानी उसको हम लोग सहानुभूति देते हैं, धीरज उसका बनाते हैं। गाल एवं होंठ से संबंधित देख लेते हैं। होंठ बिचकाना यानी क्या होता है, नापसंद करना। होंठ सी लेना यानी चुप हो जाना, कि उसने अपने होंठ सी लिए हैं यानी कुछ बोल ही नहीं रहा है, चुपचाप हो गया है। होंठ कांपना यानी गुस्सा होना। गाल फुलाना यानी रूठना, कि वो तो गाल फुला लेता है, बात बात पर गाल फुला लेता है, हम लोग वाक्यों में प्रयोग करते हैं, यानी हर समय रूठ जाता है तो हम लोग क्या कहते हैं, गाल फुला लेता है। गाल बजाना यानी बहुत बोलना। गाल लाल होना यानी शर्मा जाना, जब भी हम लोग बोलते हैं ये तो शर्म से लाल हो गया है, बहुत बार हम लोग ऐसे प्रयोग करते हैं वाक्यों में, तो यानी गाल लाल हो जाने का अर्थ होता है शर्मा जाना। मुंह से संबंधित देख लेते हैं। मुंह दिखाना यानी सामने प्रत्यक्ष होना, मुंह दिखा रहा है यानी वो सामने प्रकट हो रहा है, सामने प्रत्यक्ष हो रहा है, सामने है। मुंह धोना यानी आशा ना करना, मुंह धो लिया है मैंने यानी आशा नहीं करती हूँ। और मैं जब किसी से कोई आशा नहीं करता है तो बोलता है मुंह धो लिए। मुंह ताकना यानी सहायता की आशा करना, यानी किसी के अगर हम लोग देखते हैं तो ऑब्वियसली हम लोग आशा की आशा के साथ देखते हैं कि कुछ हमें हो सकता है मिले या कुछ वैसा उत्तर मिले या जो भी मिले, तो आशा करते हैं। तो यहाँ पे भी मुंह ताकने का आप लोग याद कर सकते हैं, यानी मुंह ताकना, हम लोग कब मुंह ताकते हैं किसी, जब किसी से आशा करते हैं, उत्तर की आशा हो, किसी चीज़ की आशा या जो भी आशा हो, किसी आशा करते हुए भी हम लोग ज़्यादातर किसी को और देखते हैं, तो इसी इससे आप याद कर सकते हैं कि मुंह ताकने का अर्थ क्या हो गया, सहायता की आशा करना। मुंह लटकना यानी उदास हो जाना, मुंह लटक जाता है हमारा जब भी हम लोग उदास होते हैं, तो याद, ये तो सिंपल से हम लोग को याद रहेगा, मुंह लटका लेते हैं यानी उदास हो जाते हैं। मुंह फुलाना यानी रूठना, यानी जब भी हम लोग मुंह फुलाते हैं या गाल फुलाते हैं, दोनों का अर्थ होता है।
और जैसे देखिए त्राही त्राही करना यानी विपत्ति या कठिनाई के समय रक्षा या शरण के लिए प्रार्थना करना।
यानी जब कोई विपत्ति पड़ती है, कठिनाई आती है, तो रक्षा के लिए, उसकी सुरक्षा के लिए हम लोग क्या करते हैं, प्रार्थना बहुत करने लगते हैं, तो उसको कहते हैं त्राही त्राही करना। जैसे यहाँ उदाहरण देखिए, आग लगने पर बच्चे का उपाय ना देखकर लोग त्राही त्राही करने लगे, यानी मतलब प्रार्थना करने लगे किसी तरह बच जाए तो, यानी पूरी प्रार्थना करना आ, किसी कठिनाई के समय उसे क्या कहते हैं, त्राही त्राही करना। त्रिशुंक होना यानी बीच में रहना, ना इधर का होना ना उधर का होना, बोलते हैं ना घर का ना घाट का, वो भी एक मुहावरा है कि ना इधर के रहे ना उधर के रहे। तो उसी प्रकार से और एक उसका मुहावरा हो जाता है त्रिशुंक होना, यानी बीच में रहना, बीच में अटक गया, ना इधर का रह रहा ना उधर का रह रहा। जैसे उदाहरण वाक्य में देखिए, केशव ना तो अभी तक आया और ना ही फोन किया, समारोह में जाना है या कुछ नहीं, या नहीं, कुछ भी नहीं पता, मैं तो त्रिशुंक हो गया हूँ, मतलब बीच में अटक गया हूँ कि जाऊँ या ना जाऊँ, ठीक है। इस प्रकार से, इस प्रकार से बहुत सारे मुहावरे हैं और भी आप लोगों को पढ़ने पड़ेंगे, बहुत तरीके के मुहावरे हैं, सबको तैयारी कीजिए। ये थे कुछ मुहावरे, मैंने टाइप्स बता दिए, अंग, अंग से रिलेटेड रहते हैं, शरीर के हमारे जो अंग है उनसे जुड़े हुए बहुत सारे मुहावरे हैं, बहुत अलग अलग तरह के मुहावरे, ऐतिहासिक जो नाम है उनसे रिलेटेड बहुत सारे मुहावरे हैं, इन सबको पढ़िए और तैयारी कीजिए। धन्यवाद।